हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। बेसिकली yes bank के लिए अगर हम बात करें तो दो खबर निकल कर आई हैं। एक खबर है जहां पे इसने बड़ी-बड़ी प्राइवेट बैंक को भी पीछे छोड़ दिया है। अब वो किस सेगमेंट में पीछे छोड़ा है, कितने मार्जिन से पीछे छोड़ा है और इसका फ़ायदा क्या कुछ मिलेगा कंपनी को और शेयर प्राइस को, वो डिस्कस करेंगे। साथ के साथ यहाँ पे एक बहुत बड़ी खबर निकल के आई है जिसमें अगर आप देखोगे तो बहुत बड़े चेंजेस भी होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो वो भी खबर क्या है, उसका भी क्या कुछ इम्पैक्ट पड़ सकता है शेयर के प्राइस पे जब मंगलवार को मार्केट ओपन होगा, क्योंकि मंडे को मार्केट क्लोज है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में ही बात करेंगे। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जब फ्राइडे की क्लोजिंग हुई थी तो लगभग दो परसेंट की गिरावट थी शेयर में और शेयर पहुंच गया था उन्नीस रुपये पिचहत्तर पैसे पर, यानी कि बीस रुपये से नीचे की क्लोजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिली है। चैनल अगर आप फॉलो करते होंगे, लेवल्स आपको पता होंगे, जो दो क्रूशियल लेवल मैंने आपको बताए हैं, बीस रुपये और इक्कीस रुपये, ये दो ऐसे लेवल हैं। यहाँ पे अगर शेयर सस्टेन कर गया तो डेफिनेटली आपको चौबीस रुपये और अट्ठाईस रुपये के टारगेट देखने को मिलेंगे। लेकिन ये जो दो लेवल्स हैं वो इतने ज़्यादा क्रूशियल हैं कि शेयर वहाँ पे अभी सस्टेन नहीं कर पा रहा है। एक बार अगर नेक्स्ट वीक में जब मार्केट ओपन होता है और अगर इस लेवल पर सस्टेन कर जाएगा तो डेफिनेटली आपको बड़े टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। डायरेक्टली पहली रिपोर्ट पर लेकर चलता हूँ। पहली रिपोर्ट निकल के आ रही है जिसमें बात की जा रही है कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जहां पे अगर आप देखते हो तो सबसे ज़्यादा शेयर होल्डर्स नज़र आते हैं, यानी कि जो रिटेल पार्टिसिपेशन है वो सबसे ज़्यादा है, जिसमें yes bank का नाम आपको नज़र आ रहा है। सुजलॉन और वोडाफोन आइडिया का भी नाम आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। सुजलॉन पर ऑलरेडी वीडियो डाली हुई है, रीच थोड़ी सी कम है तो जाके अगर आप देख लोगे तो उसकी रीच जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। अब यहाँ पे एक एक करके स्टॉक्स के बारे में जानते हैं कि आखिर कौन से स्टॉक्स हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा रिटेल पार्टिसिपेशन है। आ, सबसे नंबर वन पे नज़र आ रहा है yes bank. Yes bank में अगर आप यहाँ पे देखते हो तो जो पब्लिक शेयर होल्डिंग है वो है forty eight lakh eighty eight thousand four forty one के आसपास की, यानी कि आ, एक और रिपोर्ट निकल के आई थी, उसको इसी में ही कवर कर देता हूँ। जब शेयर में पचास लाख शेयर होल्डर हो गए थे तब एक रिपोर्ट निकली थी, लेकिन उसके बाद अब जो रिटेल पार्टिसिपेशन है वो थोड़ा सा ज़रूर कम हुआ है और वो रीज़न इसीलिए है क्योंकि शेयर में मोमेंटम नहीं बन रहा और रिटेल पार्टिसिपेशन या रिटेल इन्वेस्टर ज़्यादा देर तक ऐसे स्टॉक्स में नहीं रुकते हैं जहां पे उनको वेट करना पड़े। रिटेल इन्वेस्टर्स को चाहिए या तो एक महीने में पैसा डबल हो या तो दो महीने में पैसा तीन गुना हो जाए, ऐसे शेयर्स।
तो जहाँ पे वेट करना होगा वहाँ पे आप देखोगे कि पार्टिसिपेशन कम हो जाएगा। तो अब 50 लाख से 48 लाख के आसपास का यहाँ पे आपको सिनेरियो देखने को मिल रहा है। दूसरे नंबर पर नजर आता है टाटा पावर। टाटा पावर में भी अच्छी खासी शेयर होल्डिंग है, अच्छा खासा पार्टिसिपेशन है, लगभग 38 लाख के आसपास का। इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज देखें तो 53% यहाँ पे निकल के आता है। उसके बाद टाटा का ही एक और स्टॉक है यहाँ पे आप देखो, जिसमें भी करीबन 38 लाख के आसपास के शेयर होल्डर्स बने हुए हैं, और वो है टाटा स्टील। टाटा स्टील भी रिटेल इन्वेस्टर्स का one of the favourite stock माना जाता है। अगला स्टॉक टाटा मोटर्स। तीन स्टॉक अभी तक हो चुके हैं, अभी तो आप देखते जाओ कि टाटा के कितने स्टॉक्स होते हैं टोटल लिस्ट में। टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स में करीबन सैंतीस लाख यानी कि थर्टी सेवन लाख के आसपास शेयर होल्डर्स हैं, रिटेल पार्टिसिपेशन है, और इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज देखें तो ये 53% बन जाता है। अगर आप देखोगे तो इसमें राकेश झुनझुनवाला जो है मेजर इन्वेस्टर नज़र आते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं अगला स्टॉक निकल के आता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में करीबन 36 लाख के आसपास शेयर होल्डर्स हैं, और थोड़े दिनों में अगर इसमें कुछ हरकतें हो जाती हैं अपसाइड में तो ये 37 लाख पर भी पहुंच जाएगा। और जब भी लोग मार्केट में एंटर करते हैं जिनको कुछ भी आइडिया नहीं होता, वो मेजरली रिलायंस का शेयर पकड़ते हैं, विप्रो, इन्फोसिस, टीसीएस यही शेयर पकड़ते हैं। तो इस वजह से भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इसका पार्टिसिपेशन इंक्रीज हो गया है। फिर आता है आईटीसी। आईटीसी भी एक ऐसा स्टॉक है जहां पर अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छी खासी पब्लिक शेयर होल्डिंग है, लगभग बत्तीस तैंतीस लाख के आसपास की। तो आईटीसी भी एक अच्छा स्टॉक बनता है। फिर है एलआईसी, जिसका आईपीओ भी हाल फिलहाल में ही आया था और जो लग रहा था कि आईपीओ धमाल करेगा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया, लेकिन शेयर होल्डर्स अभी भी बने हुए हैं लगभग 31 लाख के आसपास। फिर है वोडाफोन आइडिया। वोडाफोन आइडिया आपको पता ही है पेनी स्टॉक है, जिस वजह से लोग इसमें एंट्री करते हैं, और लेकिन रिटर्न्स आज तक इसमें अच्छे नहीं बने हैं। फिर आता है H D F C bank, जिसका नाम जरूर इसमें लिस्ट में आना चाहिए ही था, और इसमें है थर्टी लाख के आसपास। फिर है एस बी आई, जिसमें भी लगभग तीस लाख के आसपास आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। और फिर आता है यहाँ पे इन्फोसिस। इन्फोसिस में भी लगभग थर्टी लाख के आसपास की पब्लिक शेयर होल्डिंग नज़र आती है, और जैसे कि मैंने रीज़न आपको बताया था वही रीज़न है इन्फोसिस का भी। फिर आता है सुजलॉन एनर्जी, और मुझे लगता है कि सुजलॉन की रैंक कुछ ही दिनों में बढ़ने वाली है। अभी तो इसमें 28 लाख नज़र आ रहे हैं, थोड़े दिनों बाद देखोगे यानी कि एक महीने बाद ये हो सकता है 30 लाख का आंकड़ा क्रॉस कर जाए। फिर इस लिस्ट में और भी स्टॉक्स हैं जैसे कि T C S, I R C T C और विप्रो। ठीक है, तो ये जो लिस्ट है 10-12 स्टॉक की, जिसमें कम से कम 4-5 स्टॉक तो टाटा ग्रुप के ही हैं।
तो ये लिस्ट मैंने आपको दिखा दी। अब मैं जल्दी से आपको दूसरी न्यूज़ पर लेकर चलता हूँ जो कि यहाँ से निकल के आई, वो ये है कि एक बारी फिर से yes bank ने अपने एफडी की रेट्स को इंक्रीज़ कर दिया है और ये एक बहुत ही अच्छी बात है कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने की, डिपॉजिट्स को इंक्रीज़ करने के लिए। और इसमें इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक, फिर अगर आप देखोगे तो एचडीएफसी बैंक, पीएनबी, एसबीआई, इन सब की इंटरेस्ट रेट को पीछे छोड़ दिया है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इन्होंने yes bank ने अगर हम बात करें तो जो दो करोड़ की लिमिट होती है उससे नीचे वाले में एफडी के रेट को इंक्रीज़ किया, जो कि बहुत अच्छी बात है कि रिटेल पार्टिसिपेशन या रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे अट्रैक्ट किया जा रहा है। और लेटेस्ट रिवीजन के बाद जो इनकी बैंक रेट्स हैं वो है 3.25 से लेके 7.75 जनरल सिटीजन तक, इसमें सीनियर सिटीजन नहीं है, जनरल सिटीजन तक भी 7.75 मिल रहा है। और वहीं अगर हम सीनियर सिटीजन के बारे में बात करें तो 3.75 से लेके 8.25 तक का परसेंटेज नज़र आ रही है, जो कि ये बेहतरीन परसेंटेज मानी जाती है। इसमें आईसीआईसीआई भी पीछे है, एचडीएफसी भी पीछे है, पीएनबी, एसबीआई सब पीछे नज़र आ रहे हैं। तो ये एक अच्छा मूव हो सकता है कस्टमर बेस को इंक्रीज़ करने के लिए, कस्टमर्स का जो भरोसा है, ट्रस्ट है, उसको इंक्रीज़ करने के लिए। और इसका फ़ायदा आपको जब डेटा निकल के आता है तब भी देखने को मिलता है yes bank के ओवरऑल फंडामेंटल्स में। तो ये कहानी है अभी तक की yes bank की। अगर मार्केट से पहले कुछ और न्यूज़ आ जाती है तो मैं डेफिनेटली कवर करूंगा उसको। बाकी फ़िलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।